Hello friends, welcome to online study kingdom. दोस्तों, UPSSSC PET exam के लिए घटना चक्र बुक से हमारे चैनल पर पूरा कॉपी टॉपिक कवर किया जा रहा है, जो कि पंद्रह टॉपिक दे रखे हैं syllabus में। भारतीय इतिहास में हम लोगों ने अभी तक जो कवर किया है वो तीन Chapter को कवर कर चुके हैं। आज ये चौथा Chapter है jain dharm. दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होता रहे। तो ज़्यादा टाइम न लेते हुए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। Chapter नंबर 4 jain dharm : महावीर की जीवन एवं शिक्षाएं। जो syllabus में हमको उतना ही पढ़ना है क्योंकि 100 क्वेश्चन बनेंगे और 100 क्वेश्चन में अगर भारतीय इतिहास की अगर बात की जाए तो भारतीय इतिहास से मात्र आपको 5 क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें कि प्राचीन इतिहास और मध्यकालीन, यहाँ से आपको 5 क्वेश्चन 5 नंबर के होंगे। इसलिए ज़्यादा जो इनका लेवल होगा कठिनाई का वो 10+2 कहा गया है, ठीक है, क्योंकि इसकी पीटी की जो एलिजिबिलिटी है वो है 10th पास। अगर 10th पास हैं तो आप पीटी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही जो, अ, एग्ज़ाम, अ, जिन परीक्षाओं का मेन एग्ज़ाम होगा उनका कठिनाई का लेवल थोड़ा अच्छा खासा होगा, लेकिन कंपटीशन है तो अगर कंपटीशन है तो पीटी का लेवल भी आप समझिए कि अच्छा खासा रहेगा, लेकिन syllabus से आउट ऑफ syllabus नहीं होगा, ठीक है। तो जो syllabus में पढ़ना है महावीर की यहाँ पर जीवनी और सिम-, शिक्षाओं से संबंधित ही तथ्य आपको देखने हैं, क्योंकि पीटी का syllabus आप देखेंगे तो बहुत अच्छे से इन्होंने समराइज वे में दे रखा है कि कहाँ से कितना पूछा जा सकता है, ठीक है। तो jain dharm, jain dharm के मूल संस्थापक या प्रवर्तक प्रथम तीर्थंकर ऋषभदेव या आदिनाथ माने जाते हैं। पार्श्वनाथ jain dharm के 23वें तीर्थंकर थे, जिनका जन्म वाराणसी में महावीर स्वामी से 250 वर्ष पहले 850 ईसा पूर्व में हुआ था। महावीर स्वामी का जन्म कुंडग्राम या कुंडलपुर में लगभग 599 ईसा पूर्व हुआ था। कुंडग्राम या कुंडलपुर जो कि वैशाली के निकट है। महावीर की माता त्रिशला, तो याद रखना है कि महावीर प-, माता का जो नाम था वो था त्रिशला, जो कि वैशा-, वैशाली के लिच्छवी गणराज्य के प्रमुख चेटक की बहन थी। आपने अभी, उम, पिछले Chapter में पढ़ा था महात्मा बुद्ध के बारे में। जो महात्मा बुद्ध के जो पिता थे वो थे शाक्य वंश के, जबकि उनकी जो माता थी वो कोलीय वंश से आती थी। तो महावीर की माता जो है त्रिशला, इनका नाम त्रिशला है और ये वैशाली के लिच्छवी गणराज्य से प्रमुख चेटक की बहन थी तथा इनका जो पिता थे सिद्धार्थ, वो ज्ञात्रिक क्षत्रियों के संघ के प्रधान थे। उनके बड़े भाई नंदीवर्धन थे। भगवान महावीर की पत्नी का नाम क्या था? यशोदा था। उनसे प्रियदर्शना नामक एक पुत्री उत्पन्न हुई थी। प्रियदर्शना का विवाह जमाली नाम के क्षत्रिय से हुआ था, जो बाद में महावीर स्वामी का अनुयायी बन गया। जमाली उनका प्रथम शिष्य था। तो याद रखना है कि महावीर जैन का जो प्रथम शिक्षक शिष्य था, प्रथम शिष्य वो था जमाली, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है। प्रमुख जैन तीर्थंकर एवं उनके प्रतीक चिन्ह, तो ऋषभ देव के पहले बैल हैं, अजितनाथ जो दूसरे तीर्थंकर रहे वो है उनका हाथी, अरिष्ट नेम जो कि बाईसवें रहे इनका शंख है, तो पार्श्वनाथ तेईसवें सर्प है और महावीर चौबीसवें। तो आपको जो syllabus में है महावीर जैन का, आपको इनको याद रखना है। इनका चौबीसवें इनका जो प्रतीक चिन्ह है चौबीसवें तीर्थंकर जो कि महावीर, तो ये हैं सिंह, जबकि पहले जो रहा पहले तीर्थंकर ऋषभ देव का वो था बैल, ठीक है। आगे चलते हैं। प्रभासगिरी, तो प्रभासगिरी उत्तर प्रदेश के कौशाम्बी में स्थित जैन तीर्थ स्थल है। कौशाम्बी का प्रभासगिरी स्थल छठवें जैन तीर्थंकर पद्म प्रभु से संबंधित है। कौन से जैन तीर्थंकर याद रखना, ये छठवें जैन तीर्थंकर पद्म प्रभु से कौशाम्बी का जो प्रभासगिरी स्थल है वो संबंधित है। जैन धर्म में पूर्ण ज्ञान के लिए कैवल्य शब्द का प्रयोग किया जाता है। महावीर स्वामी को बारह वर्षों की कठोर तपस्या तथा साधना के बाद जृंभिक ग्राम के समीप ऋजुपालिका नदी के तट पर एक शाल वृक्ष के नीचे कैवल्य that is पूर्ण ज्ञान प्राप्त हुआ था। फलतः वह केवलिन कहलाए। जैन धर्म में मोक्ष के लिए तीन साधन आवश्यक बताए गए हैं, सम्यक दर्शन, सम्यक चरित्र एवं सम्यक ज्ञान। जैन धर्म में पांच महाव्रत हैं, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट तथ्य है ये कि जैन धर्म के जो तीन आवश्यक साधन में कौन से हैं, तो सम्यक दर्शन है, सम्यक चरित्र है और सम्यक ज्ञान है। जबकि जैन धर्म में पांच जो महाव्रत हैं वो कौन से हैं, तो अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय एवं अपरिग्रह, ठीक है। तो याद रखना है अहिंसा, सत्य, ब्रह्मचर्य, अस्तेय एवं अपरिग्रह जैन धर्म की पांच महाव्रत हैं। जैन धर्म में गृहस्थों के लिए पंच महाव्रत जो है वो अणुव्रत के रूप में व्यवहारित हुआ है। अहिंसा जैन धर्म का आधारभूत बिंदु है। महावीर स्वामी जैन धर्म के कौन से तीर्थंकर थे, तो याद रखना है चौबीसवें तीर्थंकर थे। और इनका जो प्रतीक माना जाता है वो क्या था, सिंह था, भी पढ़ के आए हैं। और जो पहले तीर्थंकर थे ऋषभ देव, उनका क्या था, तो उनका बैल था। जैन संगीतियाँ, प्रथम जैन संगीति 310 ईसा पूर्व पाटलिपुत्र में आयोजित हुई थी, जिसकी अध्यक्षता स्थूलभद्र के द्वारा की गई थी। द्वितीय जो संगीति रही वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व, इसका स्थल जो रहा वह वल्लभी जो कि गुजरात में है और इसकी अध्यक्षता क्षमा श्रवण के द्वारा की गई थी।
नेक्स्ट पॉइंट है आपका चौदह पूर्वों, चौदह पूर्वों प्राचीनतम जैन ग्रंथ है, ठीक है, कितना? चौदह पूर्वों। नेक्स्ट है कि बारह अंगों में जैन सिद्धांतों का जो संकलन है वह प्रथम जैन सभा में किया गया था। बारह अंगों में जैन सिद्धांतों का संकलन किस सभा में, तो प्रथम जो जैन सभा हुई थी उसमें किया गया था। प्रायः सभी प्रारंभिक धार्मिक जैन साहित्य प्राकृत की विशिष्ट शाखा अर्धमागधी में लिखा गया था। आचारांग सूत्र, सूत्रकृतांग और बृहत्कल्प सूत्र आरंभिक जैन साहित्य महाभाग हैं। तो याद रखना है कि जो आरंभिक जैन साहित्य के जो भाग हैं कौन कौन से हैं, वो हैं आपके आचारांग सूत्र, सूत्रकृतांग और बृहत्कल्प सूत्र। आइए सोलह महाजनपद और उनकी राजधानियां देखते हैं। अंग, तो सोलह महाजनपदों में जो अंग जनपद रहा, अंग महाजनपद, इसकी राजधानी क्या रही? चंपा। मगध महाजनपद की राजधानी गृहव्रज अथवा राजगृह रही। काशी की राजधानी जो रही वो रही वाराणसी। वत्स महाजनपद की राजधानी कौशाम्बी। वज्जी महाजनपद की राजधानी वैशाली। कोसल, कोसल जो महाजनपद रहा इसकी राजधानी साकेत तथा श्रावस्ती। और अवंती, अवंती में जो यानी जो अवंती महाजनपद रहा उज्जैन और महिष्मती। उज्जैन क्या है, ये उत्तरी रही और दक्षिणी अवंती की जो राजधानी रही वह महिष्मती रही। मल्ल, तो मल्ल जो महाजनपद रहा इसकी राजधानी कुशीनगर अथवा पावा। पांचाल की अगर बात की जाए तो वही छत्र तथा काम्पिल्य और चेदी महाजनपद की राजधानी शोत्थिवती थी। कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ। मत्स्य महाजनपद की राजधानी विराटनगर। कंबोज महाजनपद की राजधानी हाटक अथवा राजपुर। शूरसेन महाजनपद की राजधानी मथुरा। अश्मक की राजधानी पोटिल अथवा पोतन। गांधार महाजनपद की राजधानी तक्षशिला थी। चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में पाटलिपुत्र में प्रथम जैन सम्मेलन आयोजित किया, जिसमें श्वेतांबर आगम का संपादन किया गया। अशोक तथा उसके पौत्र दशरथ के समय बराबर तथा नागार्जुन पहाड़ियों को काटकर आजीवकों के लिए आवास बनाए गए थे। तो याद रखना है कि अशोक तथा उसके दशरथ, जो उसका पुत्र दशरथ दशरथ रहे, उनकी समय में जो है, जो बराबर पहाड़ी है और नागार्जुन पहाड़ी, इनको काटकर आजीवकों के लिए आवास बनाए गए थे। अशोक के समय बराबर पहाड़ी की गुफाओं में सुदामा की गुफा तथा कर्ण चौमड़ की गुफा नामक सुप्रसिद्ध हैं। कौन सी गुफा? तो ये है बराबर की गुफाओं में जो रही सुदामा की गुफा बराबर पहाड़ी में, और ये कर्ण चौपड़, ये अशोक के समय काफ़ी जो है ये सर्वप्रसिद्ध रही गुफाएं।
नेक्स्ट पॉइंट है कि श्रवण जो बेलगोला है यह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक राज्य में स्थित है। श्रवण बेलगोला में गंग शासक, इनका नाम क्या रहा? रच्चमल। इनके शासनकाल में इनके जो मंत्री रहे चामुंड राय, इन्होंने जो है लगभग नौ सौ इक्यासी ईसा ईस्वी में बाहुबली की विशालकाय जैन मूर्ति का निर्माण कराया था। बाहुबली जो है ये प्रथम जैन तीर्थंकर ऋषभदेव के पुत्र माने जाते हैं। महास्त महामस्तकाभिषेक जैन धर्म का एक महत्वपूर्ण उत्सव है जो हर वर्ष जो है बारह वर्ष के अंतराल पर कर्नाटक राज्य की श्रवणबेलगोला में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है प्रमुख भारतीय विद्वान और किस शासक अथवा किस संरक्षक से संबंधित रहे। हरिसेन की अगर बात की जाए तो ये समुद्रगुप्त के शासक काल से संबंधित रहे, उनसे संबंधित रहे, उनके दरबार से। कौटिल्य की अगर बात की जाए तो ये चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित, अश्वघोष कनिष्क से, जबकि नागार्जुन कनिष्क और चरक भी कनिष्क के। तो अश्वघोष, नागार्जुन और चरक ये सभी जो थे यह संरक्षक रहे किसके? तो ये संरक्षक और जो शासक रहे कनिष्क, इनसे संबंधित रहे अश्वघोष और नागार्जुन और चरक। ठीक है। बाणभट्ट की बात की जाए तो बाणभट्ट जो है ये हर्षवर्धन की शासक से, उनकी शासक काल में जो है महान विद्वान और कवि रहे, जबकि पृथ्वीराज चौहान की शासक में चंद्रबरदाई और समुद्र चंद्रगुप्त विक्रमादित्य से संबंधित जो रहे वह कालिदास रहे। आगे चलते हैं। तो दोस्तों हम लोगों ने जो कवर किया जैन धर्म का पूरा जो syllabus के हिसाब से जो महत्वपूर्ण तथ्य रहे उनको कवर किया है, क्योंकि जैन धर्म में जो syllabus है वो है महावीर जैन की जीवनी और उनसे शिक्षाओं से संबंधित क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो उन टॉपिक को कवर किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.